यूट्यूब नगरवासियों, स्वागत है आपका एमजे सर यूट्यूब चैनल में। आज हम लिखना सीखेंगे निबंध और आज का टॉपिक है पर्यावरण प्रदूषण। तो पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध कैसे लिखें, तो चलो सबसे पहले हम एक रूपरेखा तैयार कर लेते हैं। हम हेडिंग लिखेंगे प्रस्तावना और प्रदूषण का अर्थ और जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, रासायनिक प्रदूषण, रेडियोधर्मी प्रदूषण, ये सब प्रदूषण के प्रकार के अंतर्गत लिखेंगे। आगे लिखेंगे प्रदूषण रोकने के उपाय और अंत में उपसंहार लिखकर यह निबंध हम खत्म कर देंगे। तो चलो देखते हैं कैसे लिखा जाए। तो चलो देख लो प्रस्तावना कैसे लिखना शुरू करते हैं। तो प्रस्तावना के अंदर हम लिखेंगे हम भारतवासी हैं, हम भारत में रहने वाले हैं। भारत एक प्रगतिशील देश है। यहाँ पर भारत अनेक समस्याओं का सामना कर रहा है, जिसमें से प्रमुख समस्याएं हैं प्रदूषण, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, जनसंख्या, बढ़ती महंगाई, जिसमें प्रदूषण या पर्यावरण प्रदूषण प्रमुख है। कुछ इस तरह से हम एक प्रस्तावना तैयार कर लेंगे। अगली हेडिंग लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण का अर्थ। तो सबसे पहले पर्यावरण का अर्थ लिख लेते हैं। पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, परि प्लस आवरण। ठीक है, परि का मतलब होता है चारों ओर, आवरण का मतलब होता है ढका हुआ। जो हमें चारों ओर से घेरे हुए है, जो हमारे आसपास है, वही पर्यावरण है। प्रदूषण किसको कहते हैं? वातावरण के दूषित हो जाने को प्रदूषण कहा जाता है। हमारे आसपास का वातावरण जब प्रदूषित हो जाता है तो उसे हम पर्यावरण प्रदूषण कहते हैं। कुछ इस तरह से हम ये दूसरी हेडिंग तैयार कर लेंगे। अगली हेडिंग हम लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार। पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार पर हम आगे चर्चा करेंगे, देख लीजिए। ठीक है, पर्यावरण प्रदूषण का जो पहला प्रकार है वो जल प्रदूषण है। जल प्रदूषण हम कैसे लिखेंगे देख लो। सबसे पहले कुछ इस तरह से शुरू करेंगे, जल ही जीवन है, बिना जल के जीना असंभव है। पीने के लिए हमें स्वच्छ जल चाहिए, लेकिन नदियों और नालों का जल आज दूषित हो चुका है। किसकी वजह से? कल कारखानों का कचरा नदी में जाने से हमारे नदियों का पानी दूषित हो चुका है, जिससे नदियों के आसपास रहने वाले लोगों का जल दूषित हो चुका है, वो उसे पीकर बीमार भी हो रहे हैं। कुछ इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं जल प्रदूषण के बारे में। अगली हेडिंग हम लिखेंगे वायु प्रदूषण। वृक्षों के अंधाधुंध कटाव, उद्योग धंधों के धुएं, सड़क पर वाहनों की अत्यधिक संख्या और उनका धुआं वायु को प्रदूषित कर रहा है। जैसा कि हम जानते हैं जीने के लिए ऑक्सीजन सबसे ज्यादा जरूरी है, लेकिन वृक्षों के अत्यधिक कटाव की वजह से वातावरण में ऑक्सीजन की कमी होती जा रही है और धुएं जो कि कल कारखानों से निकलते हैं और वाहनों से निकलते हैं, उसकी वजह से वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अत्यधिक हो गई है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में दिक्कत आ रही है। इस प्रकार वायु प्रदूषण के ऊपर आप कुछ लाइनें लिख सकते हैं। अगली हेडिंग हम लिखेंगे ध्वनि प्रदूषण। सड़कों पर मोटर, कार, बस, आसमानों में हेलीकॉप्टर, जेट और लाउड स्पीकर, बाजा, डीजे, ये सब ध्वनि प्रदूषण करने के लिए बहुत बहुत।
जिम्मेदार हैं। इससे लोगों की सुनने की क्षमता प्रभावित हो रही है, लोग बहरे हो जा रहे हैं, लोगों को रातों को नींद नहीं आ रही है। उसके अलावा कुछ लोग तो अत्यधिक ध्वनि प्रदूषण की वजह से पागल भी हो रहे हैं। कुछ इस प्रकार दो चार लाइनें हम लोग ध्वनि प्रदूषण पर भी लिख सकते हैं। अगली हेडिंग हम लिखेंगे रासायनिक प्रदूषण। खेतों में, कृषि में कीटनाशक व रोगनाशक दवाओं का अत्यधिक प्रयोग हो रहा है और लोग अंधाधुंध आँखें बंद करके आधुनिक पेस्टिसाइड का प्रयोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से खेत बंजर पड़ रहे हैं और हमारे स्वास्थ्य पर उसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है। कुछ इस तरह से हम लोग रासायनिक प्रदूषण पर एक हेडिंग लिख सकते हैं और दो तीन लाइन उस पर आसानी से लिख सकते हैं। अगली हेडिंग लिखेंगे रेडियोधर्मी प्रदूषण। हर देश एक परमाणु शक्ति बनने की होड़ में लगा हुआ है। परमाणु परीक्षण से जलवायु तथा पृथ्वी पर प्रदूषण बढ़ता है। परमाणु परीक्षण के समय तापमान अत्यधिक बढ़ जाता है, इतना बढ़ जाता है कि धातु तक पिघल जाती है। हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने जो बम गिराए थे, उसकी वजह से आज तक वहाँ के लोग लूले लंगड़े पैदा होते हैं। इसका अर्थ यह है कि परमाणु परीक्षण की वजह से न सिर्फ़ इस पीढ़ी पर बल्कि उसकी आगे आने वाली पीढ़ी पर भी प्रभाव पड़ता है। कुछ इस तरह से हम रेडियोधर्मी प्रदूषण पर दो चार लाइनें लिख सकते हैं। अगली हेडिंग डालेंगे हम पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के उपाय। हर व्यक्ति को व्यक्तिगत तौर पर कोशिश करनी चाहिए कि वह पर्यावरण प्रदूषण को रोक सके। सरकारों को भी चाहिए कि वह पर्यावरण प्रदूषण रोकने के लिए सख्त कदम उठाएँ। सरकार ने कुछ कदम उठाए भी हैं, जैसे गाड़ियों में, वाहनों में धुएँ की जाँच की व्यवस्था करवाई है, ठीक है। कारखानों को लाइसेंस देने से पहले उनके औद्योगिक कचरे की निस्तारण की समुचित व्यवस्था जब तक देखा नहीं जाता, तब तक उनको लाइसेंस नहीं मिलता तथा पर्यावरण विशेषज्ञों से स्वीकृति लेना भी उनको बहुत आवश्यक होता है। सरकार ने वनों की अनियंत्रित कटाई को रोकने के लिए सख्त कदम उठाए हैं, सख्त कानून बनाए हैं। कुछ इस प्रकार से हम पर्यावरण प्रदूषण रोकने के उपाय पर दो चार लाइनें लिख सकते हैं। लास्ट हेडिंग हम लिखेंगे उपसंहार। सरकार को पर्यावरण प्रदूषण रोकने के प्रति सजग होना चाहिए और हमें भी सचेत रहना चाहिए ताकि आने वाली पीढ़ी प्रदूषण के अभिशाप से मुक्त हो सके। कुछ इस प्रकार से आप पर्यावरण प्रदूषण के कारण और निवारण पर एक बेहतरीन निबंध लिख सकते हैं, एक कंप्लीट निबंध लिख सकते हैं। यहाँ पर अब हम अपनी कक्षा को विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।